पीतल नगर में किशन नाम का एक किसान रहता था वह गाव के एक जमीनदार के खेत पर काम करके किसी तरह अपना घर चला रहा था पहले किशन के भी खेत थे लेकिन उसके पिता के बीमार होने के कारण उसे अपने सारे खेत बेचने पड़े मजदूरी में मिलने वाले पैसों से पिता का इलाज कराना और घर का खर्च चलाना मुश्किल हो रहा था वो हर दिन सोचता की कैसे घर की स्थिती को बहतर किया जाए आज भी इसी सोच के साथ किशन सुभ़ सुभ़ जमीनदार के खेत पर काम करने के लिए निकला खेत में काम करते समय उसका हल किसी धातू से टकराई और तेज आवाज हुई किशन के मन में हुआ कि आखिर ऐसा क्या है यहां उसने तुरंत उस हिस्से को अपने पास पड़े कुदाल से खोदा तो वहां से एक बड़ा सा पतीला निकला पतीला देखकर किशन दुखी हो गया किशन के मन में हुआ कि ये जेवरात होते तो मेरे घर की हालत थोड़ी सुधर जाती फिर किशन ने सोचा कि चलो अब खाना ही खा लेता हूँ किशन ने खाना खाने के लिए अपनी कुदाल उस पतीले में फेंक दी और हाथ मुह धोकर खाना खाने लगा खाना खत्म करने के बाद किशन अपनी कुदाल उठाने के लिए उस पतीले के पास पहुँचा वहां पहुँचते ही किशन हैरान हो गया उस पतीले के अंदर एक नहीं, बलकि बहुत सारे कुदाल थे, उसे कुछ समझ नहीं आया. तभी उसने अपने पास रखी एक टोकरी को भी उस पतीले में फेंक दिया. वो एक टोकरी भी पतीले के अंदर जाते ही बहुत सारी हो गई. ये सब देखकर किशन खुश हो गया और उस जादूई पतीले को अपने साथ घर लेकर चला आया. वो हर दिन उस बरतन में अपने कुछ औजार डालता और जब वो ज्यादा हो जाते, तब उन्हें बाजार जाकर बेच आता. ऐसा करते करते किशन के घर की हालत सुधरने लगी. उसने इस तरह से बहुत पैसा कमाया और अपने पिता का इलाज भी करवा लिया. एक दिन किशन ने कुछ गहने खरी दें और उन्हें भी पतीले में डाल दिया. वो गहने भी बहुत सारे बन गए. इस तरह धीरे-धीरे किशन अमीर होने लगा और उसने जमीनदार के यहां मजदूरी करना भी छोड़ दिया. क धरी हुई आवाज में किशन बोला, साहब ये पतीला मुझे खेत में खुदाई के समय मिला था. मैंने किसी के घर चोरी नहीं की है. खेत में खुदाई की बात सुनते ही जमीनदार ने कहा, किशन ने जादूई पतीला ना लेकर जाने की बहुत मिन्नते की लिकिन जमीनदार मोहन ने उसकी एक नहीं सुनी वो जबरदस्ती अपने साथ वो जादूई पतीला लेकर चला गया जमीनदार ने भी किशन की ही तरह उसमें सामान डाल कर उन्हें बढ़ाना शुरू किया एक दिन जमीनदार ने अपने घर में मौजूद सारे गहने एक एक करके उस पतीले में डाल दिये और रातो रात बहुत अमीर हो गया एकदम से जमीनदार के अमीर होने की खबर पीतल नगर के राजा तक पहुँच गई पता लगाने पर राजा को भी जादूई पतीले की जानकारी मिली फिर क्या था? राजा ने तुरंत अपने लोगों को भेज कर जमीनदार के यहां से वो पतीला राजमहल मंगवा लिया राजमहल में उस जादूई पतीले के पहुँचते ही राजा ने अपने आसपास मौजूद सामान को उसमें डालना शुरू किया सामान को बढ़ता देखकर राजा दंग रह गया होते होते गलती से राजा खुद उस पतीले के अंदर गिर गया देखते ही देखते उस पतीले से बहुत सारे राजा निकल आए पतीले से निकला हर राजा बोलता मैं पीतलनगर का असली राजा हूँ तुम्हें तो इस जादूई पतीले ने बनाया है।